मुख्यमंत्री जी तो भाई प्रधानमंत्री का दावेदारी ये कर रहे हैं कि नहीं प्रधानमंत्री के लिए हमको आगे जाना है लोकसभा की पूरी ज़बरदस्त तैयारी चल रही है।
हमारे नेता तो कभी ये बात बोले ही नहीं कि प्रधानमंत्री के कैंडिडेट हैं।
हम्म।
ये तो सिर्फ और सिर्फ आप लोग बोल रहे हैं, जितने मीडिया जितने मीडिया लोग, जितने मीडिया लोग आप लोग बोल रहे हैं।
चर्चा चर्चा सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बना हाँ जी हाँ।
चालीस में हम लोग को जो है चालीस सीट आने वाला है, क्लीन बोल्ड होने वाले हैं वो लोग।
चालीस में चालीस?
हाँ, जीरो पर आउट हो जाएगी बीजेपी।
क्या बात है एक विश्वास है इस तरह का।
बिल्कुल विश्वास है, लोगों का उत्साह है, लोगों को देखने से फील हो रहा है। आप चारों तरफ जाके देखिए, देश के हालात को देखिए, हर एक जगह जो है जो है अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है।
हम्म। नमस्कार आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। अ, अभी इस वक्त आपको हम मिलवाने जा रहे हैं एक बहुत ही चर्चित चेहरा पूर्व एमएलसी रणविजय सिंह जी से। और मैं आपको बता दूं कि जब बड़हरा विधानसभा का चुनाव हो रहा था उसके पहले जिस तरह इनकी गरिमामयी उपस्थिति दिख रही थी, वाकई ऐसा लग रहा था कि बड़हरा का कुछ बहुत बढ़िया होने वाला है। लेकिन अब संजोग कहा जा सकता है कि चूँकि पार्टी में उतार चढ़ाव होते रहते हैं, टिकट भी मिलना एक बहुत बड़ा ये होता है, नहीं तो लोग तो दीवाने हो ही गए थे। आइए फिर से आपको रूबरू कराते हैं। कैसे हैं सर?
सब बढ़िया। सबसे पहले जो है भोजपुर, खासकर बड़हरा के सारे वासियों को रक्षाबंधन की शुभकामना जो है, और सब लोग जो है मंगलमय हो।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। चूँकि आज रक्षाबंधन है, संजोग से आपकी आपसे मुलाकात करने का मौका हम लोगों को मिला। बड़हरा विधानसभा आज भी आपके इंतज़ार में रहता है, हमेशा से चाहता है कि भाई रणविजय बाबू आए, लोगों से मिले। क्योंकि जिस तरह आपकी एक्टिविटी देखी गई थी, तमाम खास तौर पे यदि हम बात करें नौजवानों की, तो तमाम युवा दिल आपके नाम से धड़कता है कि नहीं भाई, जब चर्चा होती है कि रणविजय सिंह तो वो सारे तमाम कहानी जो जो भी उन लोगों के साथ आपने जो पल बिताया, या चाहे वो क्रिकेट की बात कर लिया जाए या फुटबॉल की, लोग इंतज़ार में रहते हैं कि आप तो उन लोगों से आप फिर कब अपना समय देने वाले हैं।
राजनीति में पद मिलना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। हम लोग माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के सिपाही हैं, उन्हीं के सैनिक हैं। हम लोग को जब जब आदेश होगा तब तब हम लोग जाके जनता के बीच में उनकी सेवा करने का काम करेंगे। रही बात टिकट का, टिकट मिलना नहीं मिलना ये एक राजनीतिक कुछ पेच ऐसा फंस जाता है जिसमें चाहते हुए भी जो है टिकट नहीं मिल पाता है। इसलिए इसका कोई गिला शिकवा नहीं है। रहा बात बड़हरा का, चूँकि हम बार बार बोलते हैं कि हम वहीं के बेटा हैं, वहीं के भाई हैं। जब जब बड़हरा में हमारी ज़रूरत पड़ेगी तब तक हम लोगों के बीच में रहेंगे और सेवा करने का काम करेंगे। खासकर जो युवा लोग हैं उनके लिए हम कभी भी 24 घंटे है ना, उनके लिए हम हमेशा तैयार हैं। और आने वाले समय में अब तो चूँकि जो है विधानसभा का चुनाव आने वाला है, तो अब देखा जाएगा जो है, है ना, अगर इस बार जो है लोगों का प्रेम स्नेह रहेगा तो बड़हरा में दोबारा जाएंगे। और आज भी रहते हैं, आज भी जो भी लोग आते हैं हमारे पास तो उसमें कहीं नहीं है। इसलिए राजनीति में सेवा भाव होना जरूरी है, पद प्रतिष्ठा ये सब कोई बहुत जरूरी नहीं है।
क्या बात है, एक अच्छी सोच के लिए धन्यवाद सर। महागठबंधन के साथ आप लोग, चूँकि आप लोग का जो पार्टी है जदयू, आप लोग का चूँकि आप ही की सरकार है अभी, तमाम नेता देख रहे हैं कि जदयू से इधर उधर उथल पुथल, लेकिन आप जो हैं एकदम ज़बरदस्त तरीके से कि नहीं कि हम जिसके साथ है तो है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा विश्वास को जन्म देता है पार्टी के प्रति कि भाई रणविजय सिंह पहले भी उसी तरह आज भी पार्टी के प्रति डिवोटी है, तो कहीं ना कहीं निश्चित तौर से पार्टी तो आपके बारे में सोच ही रही होगी कुछ।
बिल्कुल सोच रही है और हम लोग अब कहीं छोड़ के कहीं जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, है ना।
हम्म।
और यहाँ पे जो है मुख्यमंत्री जी खुद बहुत ज़्यादा कार्य करने में विश्वास रखते हैं, वो बोलने में कम, कार्य करने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं।
हम्म।
उनके साथ रहने पे बहुत अनुभव, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और अभी तो जो देश की हालात आप देख रहे हैं, हम लोग जो है लगातार लगे हुए हैं और सफल भी रहेंगे बीजेपी को यहाँ से फेंकने का। रही बात पार्टी की, तो पार्टी जो है माँ है, और जब तक अपनी रह, जब तक मान सम्मान मिलता रहेगा और मिलता ही रहेगा, तब तक हम लोग कहीं भी कोई प्रश्न ही नहीं उठता कहीं जाने का।
अच्छा, क्या लगता है, चूँकि अभी तो तुरंत लोकसभा का चुनाव आने वाला है, आ, कैसा रहेगा आपकी पार्टी का रोल? चूँकि मुख्यमंत्री जी तो भाई प्रधानमंत्री का दावेदारी ये कर रहे हैं कि नहीं प्रधानमंत्री के लिए हमको आगे जाना है, लोकसभा की पूरी ज़बरदस्त तैयारी चल रही है।
हमारे नेता तो कभी ये बात बोले ही नहीं कि प्रधानमंत्री के कैंडिडेट है।
हम्म।
ये तो सिर्फ और सिर्फ आप लोग बोल रहे हैं, जितने मीडिया, जितने मीडिया लोग, जितने मीडिया लोग आप लोग बोल रहे हैं, तो ये तो कोई बात ही नहीं होता है कि जो उन्होंने कभी बोला ही नहीं है, है ना।
चर्चा चर्चा सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बन रहा है। हाँ जी, हाँ।
सबको एकजुट करने की करने में लगे हुए हैं।
इंडिया बन गया है, I N D I A.
हाँ, इंडिया बन गया था, पहले भी तो इंडिया था और जीतेगा भी इंडिया, है ना। और रही बात तो लोकसभा में सीट की बात रही, तो 40 में हम लोग को जो है 40 सीट आने वाला है, क्लीन बोल्ड होने वाले हैं वो लोग।
चालीस में चालीस, क्या बात है।
हाँ, जीरो पे आउट हो जाएगी बीजेपी।
एक विश्वास है इस तरह का।
बिल्कुल विश्वास है, लोगों का उत्साह है, लोगों को देखने से फील हो रहा है। आप चारों तरफ़ जाके देखिए, देश के हालात को देखिए, हर एक जगह जो है जो है अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है।
हम्म।
देश के नियम को, संविधान को बदलने की कोशिश करते हैं ये लोग।
हम्म।
इसलिए जो है इस बार बीजेपी को बहुत सोचना होगा और इस बार लड़ाई जो है बहुत मजबूती से होगा और हमारे नेता लगे हुए हैं कि सारे लोग एक मंच पे आ जाए और सब लोग मिलके साथ में लड़े।
सब लोग मिलकर एक साथ लड़े। अब की बार लोकसभा में कुछ नया करना है।
बिल्कुल। आज देखिए अभी बैठक मुंबई में चल रही है, शाम तक आप लोग के पास पहले रिपोर्ट आ जाएगा।
हम्म। हम्म। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो आप देख रहे थे जदयू के कट्टर सिपाही हैं रणविजय सिंह जी, और मैं आपको बता दूं कि एमएलसी भी रह चुके हैं। हालांकि एमएलसी तो खैर बाद की चीज़ है, एक अलग व्यक्तित्व से जाने जाते हैं और अपने व्यक्तित्व से जहाँ भी रहते हैं एक अलग इनका वर्चस्व रहता है, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में जगह बनाने के लिए जाने जाते हैं। आप देख रहे हैं इनका क्या कहना है कि मैं जिस पार्टी में हूँ तो वो पार्टी जहाँ भी सम्मान मिलता है आदमी वहाँ से हटना नहीं चाहता है, और जदयू ने मुझे जिस तरह का मान सम्मान दिया है मैं कभी भी पार्टी छोड़ नहीं सकता। और लोकसभा की जहाँ तक बात हुई तो एक अटूट विश्वास झलक रहा है कि पूरे बिहार में अ, तमाम सीट हम लोगों के पास होगी, और जिस तरह का अ, एक दृढ़ विश्वास दिख रहा है, कहीं ना कहीं एक उथल पुथल भी मच रही है, कुछ मीटिंग सीटिंग भी दिल्ली में हो रही है, कुछ बेहतर होना है ऐसा लग रहा है। अब देखिए क्या होता है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन ख़ास तौर पे सर की यदि बात करें तो कहीं ना कहीं एक अलग व्यक्तित्व से जाने जाते हैं। और बड़हरा विधानसभा के नौजवानों की तरफ से एक सवाल था जो मैंने सर से किया कि कब इनका आगमन उधर फिर हो रहा है, तो आप तमाम नौजवानों के लिए एक खुशखबरी है कि पद मिले या ना मिले उससे मतलब नहीं, पद प्रतिष्ठा एक अलग चीज़ है, लेकिन जो दिल से जुड़ाव है वो रहेगा और निश्चित तौर से अ, सर का आगमन बड़हरा में भी बहुत जल्द होने वाला है।
बिल्कुल।
हाँ, चलिए चलते चलते सर क्या कहेंगे लोगों से अंत में?
सारे लोग अमन चैन से रहें, मिलजुल के रहें, जात धर्म से ऊपर उठ के सोचने की ज़रूरत है। खासकर उन युवा से हमारा कहना है कि इस जात पात धर्म से ऊपर उठकर और सोचें, अपने कार्य को पूरा करें।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह लगातार खबरों को से बने रहिए। कैमरा पर्सन विनोद के साथ मैं अशोक तिवारी। Thank you.